श्री शिवाय नमस्तुभ्य हर हर महादेव। नमस्कार दोस्तों, आज हम आप लोगों को पंडित जी द्वारा बताया गया एक ऐसा उपाय बताने जा रहे हैं जो कि पंडित जी ने अपनी शिव महापुराण कथा में बताया है और इस उपाय को करने से मात्र आपको तीन महीने के अंदर जो भी आपकी मनोकामना होगी, जिस भी काम के लिए आप इस उपाय को करने वाले होंगे, आपका वह काम तीन महीने के अंदर हो जाएगा। दोस्तों, इस उपाय को आपको तब करना है जब आपके जीवन में बहुत ज्यादा दुख और कष्ट आ रहे हो, आपके जीवन में परेशानियों का पहाड़ टूट रहा हो, आपका मन अशांत रह रहा हो, आप कुछ समझ नहीं आ रहा हो कि अब क्या करना चाहिए, तो उस स्थिति में दोस्तों आपको इस उपाय को करके देख लेना चाहिए। और इस उपाय को ऐसा नहीं है कि एक दिन करना है, इस उपाय को आपको निरंतर तीन महीनों तक एक नियम के साथ करना है और फिर आपके साथ जो चमत्कार होगा उस पर आपको खुद भी विश्वास नहीं होगा। यह उपाय बहुत ही साधारण है और इस उपाय को कोई भी व्यक्ति कर सकता है जिसके जीवन में दुख और परेशानियां आ रही हैं। इस उपाय को आप किसी भी दिन कर सकते हैं जब आपके जीवन में परेशानियां आ रही हो। इस उपाय को आप प्रातःकाल सुबह सुबह करना है। इस उपाय को करने के लिए मात्र आपको एक लोटा जल की आवश्यकता होगी। इस उपाय को करने के लिए आपको दो स्थानों पर जाना होगा। सबसे पहला स्थान है भगवान शिव जी का मंदिर और दूसरा स्थान है बेलपत्री का वृक्ष। तो दोस्तों, अब आपको प्रातःकाल सुबह सुबह स्नान करके स्वच्छ हो जाना है। उसके बाद आपको एक लोटा जल भर के भगवान शिव जी के मंदिर जाना है। यहाँ पर आपको दो स्थानों पर जाकर इस जल को समर्पित करना है, पर आपको एक लोटा जल ही लेकर जाना है, क्योंकि एक ही लोटे जल के अंदर से हम आधा आधा लोटा दो स्थानों पर समर्पित करेंगे। अब आपको अपना एक लोटा जल भरकर भगवान शिव जी के मंदिर के लिए सबसे पहले निकलना है। भगवान शिव जी के मंदिर पहुंचते ही आपको भगवान शिव जी की शिवलिंग के ऊपर आधा लोटा जल समर्पित करना है, क्योंकि आधा लोटा जल हमें बेलपत्र के वृक्ष के नीचे समर्पित करना है। तो आपको भगवान शिव जी की शिवलिंग के ऊपर आधा लोटा जल समर्पित करना है। उसके बाद भगवान के दर्शन करके आशीर्वाद लेकर आपको मंदिर से बाहर निकलना है और सीधा चला जाना है किसी भी बड़े वाले बेलपत्र के वृक्ष के नीचे। अब यहाँ पर आप एक बात ध्यान रखिएगा कि जिस बेलपत्र के वृक्ष के नीचे आप लोग जा रहे हैं वह बेलपत्री का वृक्ष छोटा नहीं होना चाहिए, वह बेलपत्र का वृक्ष बड़ा होना चाहिए जिसकी छांव में बैठकर आप इस उपाय को कर सके।
अब जैसे ही आप लोग बेलपत्र के वृक्ष के नीचे पहुंच जाएं, तो आपके लोटे में जो आधा लोटा जल बचा हुआ है उस जल को आपको बेलपत्र के वृक्ष की जड़ में समर्पित कर देना है। इस जल को बेलपत्री के वृक्ष के नीचे समर्पित करने के बाद आप वहां पर बैठकर कुछ समय भगवान भोलेनाथ के मंत्रों का जाप कर सकते हैं या श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जाप कर सकते हैं। उसके बाद में आप अपनी मनोकामना या जिस काम के लिए आप उपाय कर रहे हैं अपना वह काम भगवान शिव जी से बोल सकते हैं। आपकी भी मनोकामना तीन महीने के अंदर पूर्ण हो जाएगी। इस उपाय को आपको लगातार तीन महीनों तक एक नियम के साथ करना है। इस उपाय को जब कर रहे हो तो उस समय ध्यान रखिएगा कि जब आप शिवजी पर जल चढ़ा रहे हो तो आपका वह लोटा शिवजी से टच नहीं होना चाहिए और आपको इतनी ऊपर से जल नहीं चढ़ाना है कि उस जल के छींटे आपके शरीर के ऊपर आ जाए, नहीं तो आपके ऊपर दोष लगेगा। उसके बाद में आप जब बेलपत्र के वृक्ष के नीचे जाएं अपने आधे लौटे जल को समर्पित करने के लिए, तो उस स्थान पर आपको यह देखना है कि वह बेलपत्री का वृक्ष छोटा ना हो, वह बेलपत्री का वृक्ष इतना बड़ा हो कि आपका हाथ उस वृक्ष की बेलपत्री तक ना पहुंच पाए। अगर पहुंच रहा है तो वह बेलपत्री का वृक्ष छोटा है, आप उसके नीचे यह उपाय पूर्ण ना करें। आप बड़े बेलपत्र के वृक्ष के नीचे उसकी छाव में बैठकर ही इस उपाय को पूरा करें। यह उपाय बहुत ही विशेष है। पंडित pradeep mishraji ने अपनी शिव महापुराण कथा में इस उपाय को डोट बताया है। इस उपाय को जो करेगा पूरे मन और पूरे विश्वास से उसको तीन महीनों के अंदर फल मिल जाएगा। अगर आपको वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब जरूर कीजिए।